अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या medical expire hone ke baad सऊदी का visa stamp हो सकता है? पहले मैं बोलता था नहीं हो सकता, लेकिन अभी बोल रहा हूँ हो सकता है। लेकिन मैं पिछले वाले जो बोल रहा था नहीं हो सकता, इस पर भी कायम हूँ। इसका आपको प्रूफ भी दूंगा और आपको बताऊंगा भी कि कैसे मैं बोल रहा हूँ। पहले बोल रहा था कि मैं medical expire hone ke baad visa stamp नहीं होगा, और अभी बोल रहा हूँ medical expire hone ke baad visa stamp होगा। और दोनों बात सही है, बिल्कुल सही है। medical expire hone ke baad भी आपका visa stamp हो सकता है, लेकिन ये आपको चीज़ पता नहीं है कि कैसे होता है ये, क्योंकि इसमें एजेंट लोग आपके साथ झोल कर देते हैं। आपका medical expire हो जाता है, उसके बदले में वो आपसे पैसे ले लेते हैं कि भाई आप थोड़ा पैसे पेमेंट कर दीजिए और आपका मैं, मैं इसी मेडिकल पे medical expire हो गया फिर भी मैं आपका visa stamp करवा दूंगा। आप पेपर पर देखेंगे कि हाँ मेरा medical expire हो गया, लेकिन एक्सपायर नहीं हुआ होता है वो मेडिकल। जो पेपर पे मेडिकल रिपोर्ट होती है वो रिपोर्ट नहीं होती है, उसकी डेट नहीं होती, उसका अलग से डेट है जो आपको नहीं पता है। इसके बारे में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। होता यह है कि जैसे कि पहले तीन महीने की वैलिडिटी रहती थी gamca medical की, उसके बाद से दो महीने का कर दिया गया, लेकिन असल में ये दो महीने का नहीं है, ये बस पेपर में ही आपका दो महीने का है, लेकिन अंदर आप देखिए सिस्टम में आप जाएंगे तो पता चलेगा कि दो महीने से ज़्यादा का है। वो कैसे? असल मैंने एक अपने जानने वाले बहुत अच्छे जानकार हुए हैं, उनसे मैंने बात की इस विषय में, तो बोल उन्होंने मुझे बताया कि देखिए ऐसा ऐसा सिस्टम है, जो रिपोर्ट है, जो रिपोर्ट पर जो वैलिडिटी दी दी गई है एक्सपायरी, उसको मत देखिए आप, वो तो दो महीने का इस पर दे दिया गया, कोई इशू नहीं है। लेकिन जो आपके एक सिस्टम होता है एम्बेसी के सिस्टम में, उसमें आपका दो महीने से ज़्यादा का होता है। और आज मैंने एक आदमी का चेक भी किया, अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो भाई प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि मैंने आपका चेक करके बताया था, उनका medical expire हो गया था दो दिन पहले ही, लेकिन जब मैंने सिस्टम में चेक किया तो पंद्रह दिन का उनका टाइम अभी भी बचा हुआ है उस मेडिकल पे, ठीक है। और पंद्रह दिन का अभी सिस्टम में उनका टाइम दिखा रहा है। रिपोर्ट जो उनका मिला था कॉपी, उसमें उनका दो महीने का देखा जाए दो महीने में उनका एक medical expire हो गया, लेकिन सिस्टम में अभी भी पंद्रह दिन का डेट बाकी है, जो कि उनके visa stamping के लिए काफ़ी है। तो इस तरह से मैं बोल रहा हूँ, visa अगर रिपोर्ट आपका एक्सपायर हो गया तो visa stamp नहीं होगा, लेकिन अगर सिस्टम से एक्सपायर हो गया तो stamp नहीं होगा। अगर आपका जो रिपोर्ट है इसमें से एक्सपायर हो गया तो इसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन जो सिस्टम में जो अपडेट किया गया है उसमें से अगर एक्सपायर हो गया तो आपका visa stamping नहीं होगा। सिस्टम में आपका वैलिडिटी होनी चाहिए आपकी रिपोर्ट की, ठीक है। अगर आपको भी नहीं पता है कि सिस्टम में आपका वैलिडिटी कितनी है तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको चेक करवा दूँ, आपका चेक करवा के बता दूंगा। लेकिन उन जिसने हम मुझे ये जानकारी दी है उसने बताया भाई ये चार्जेबल है, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं, थोड़े पैसे खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन पैसे खर्च करने पड़ते हैं उसको चेक करने के लिए। वो चेक कैसे करेंगे इसकी जानकारी मुझे नहीं पता। अगर मुझे पता होती तो मैं आपको वीडियो में बता देता और आप इसको फ्री में चेक कर लेते, लेकिन अभी तक मुझे इसकी जानकारी नहीं कि सिस्टम में कैसे पता करेंगे कि सिस्टम में अभी मेरा मेडिकल रिपोर्ट की वैलिडिटी बाकी है, क्योंकि सिस्टम में वैलिडिटी बाकी रहती है और रिपोर्ट में वैलिडिटी ख़त्म हो जाती है। ये चीज़ आपको नहीं, आपके एजेंट को अच्छे से पता है। और इसके बदले में वो आपसे पैसे भी ले लेता है कि हाँ भाई आपका मेडिकल रिपोर्ट जो है एक्सपायर हो गई है, अब मैं इसको इसी एक्सपायर हो गई फिर भी मैं आपका visa stamp करवा दूंगा। और ये चीज़ आपको पता नहीं होता, इसके बदले में वो आपसे कुछ पैसे की डिमांड करता है और आप वो पैसा उसको दे देते हैं। ये चीज़ आपको पता नहीं होती है, तो आपको उससे उसको ज़्यादा पैसा देने से बेहतर है आप हमसे चेक करवा लें, कम में ही आपको चेक करके दे देंगे, ताकि सिस्टम में अपडेट, सिस्टम में आपका वैलिडिटी बाकी है कि नहीं बाकी है, ठीक है ना। तो इस तरह से लोग आपके साथ जो एजेंट होते हैं वो फ्रॉड भी कर देते हैं और आपको पता नहीं होता। और ज़्यादातर एजेंट क्या करते हैं, visa रहता है फिर भी वो लोग थोड़ा सा लेट करते हैं visa stamping में, क्योंकि उनको पता है कि इसका वैलिडिटी कितना है, रिपोर्ट के हिसाब से नहीं सिस्टम के हिसाब से वो चलते हैं। जब सिस्टम उनका देखेंगे कि हाँ इनका तो रिपोर्ट अब इतना बाकी है, चलिए इनके साथ थोड़ा सा फ्रॉड करते हैं, और जब medical expire हो जाएगा तो बोलेंगे भाई अभी visa आ गया है और अब medical expire हो गया आपका, या तो मेडिकल कराइए तो फिर मुझे कुछ पैसा दीजिए, उसके बदले में आप उसी पैसे का मैं आपका visa stamping करवा दूंगा। और उसके लिए पंद्रह दिन का टाइम बहुत ज़्यादा हो जाता है, दस दिन पंद्रह दिन का। और उस बीच में वो क्या करता है, फ्री में ही visa stamp करवा देता है और जो पैसा आप देते हैं वो अपने जेब में डाल देता है। ये जानकारी मुझे आज मिली है एक अच्छे आदमी के ज़रिए। अच्छा, मैंने जब खुद चेक करवाया एक आदमी का तो उन्होंने मुझे पूरा प्रूफ के साथ में दे दिया कि देखिए भाई इनका रिपोर्ट, इनका जो रिपोर्ट था जो इस भाई का मैंने चेक किया वो रिपोर्ट अब पच्चीस मई को ही ख़त्म हो गई थी, लेकिन उन जो सिस्टम में दिखा रहा है वो दस मई को, दस जून को दिखा रहा है, हाँ दस जून को, यानी पंद्रह दिन ज़्यादा दिखा रहा है सिस्टम में। तो इस बीच में उनका visa भी स्टाम्प हो सकता है अगर उनका एजेंट चाहे तो। इसी तरह से आप भी अगर आपको भी अगर चेक करवाना है तो मेरा whatsapp group का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप सीधा आएंगे डिस्क्रिप्शन में से ज्वाइन होंगे हमारे whatsapp group में। और whatsapp group का जो एडमिन है, main admin saudi news hindi का, उनसे कांटेक्ट करिए। वो जब उनसे पर्सनली मैसेज करेंगे तो मैं वो मैसेज मेरे पास ही आएगा, मैं फिर मैं आपको चेक करवा के आपको बता सकता हूँ कि हाँ आपका सिस्टम में अभी कितना डेट बाकी है वैलिडिटी की। तो वीडियो फ़िलहाल के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखें, अल्लाह हाफिज़।